Hi everyone, welcome to First Investment and my name is Shivansh Bhasin. आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कि कल कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड कर सकते हैं, प्लस निफ्टी बैंक निफ्टी का सेटअप क्या रह सकता है। सारी बातें करेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर। So without wasting any time let's start. So जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, हम लोग अपने सिस्टम या सेटअप पे आ चुके हैं। सबसे पहला स्टॉक जो मैं आप लोगों के सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ वो है वेदांता। वेदांता ऑलरेडी मैं आप लोगों को बहुत टाइम से ऑलरेडी बता रहा हूँ कि ये स्टॉक पे एक बुलिश पेनेंट पैटर्न का एक ब्रेकआउट आया है। Definitely you can go for a long. पहला टारगेट जो था वो हमारा अचीव कर चुका है, जो कि टू एट्टी रुपीज़ का था। सेकेंड टारगेट है हमारा टू एट्टी सेवन रुपीज़ का। सो अगर आप लोगों ने करेंटली इसे बाय करा हुआ है तो yes definitely you can hold this particular stock. But अगर आप लोगों को एक फ्रेश पोजीशन बनानी है तो बात करते हैं इसके करंट प्राइस की। करंट प्राइस है इसका two eighty point eighty five rupees. आपको टू एट्टी वन पॉइंट फाइव के ऊपर बाय करना है। रिमेंबर, जो प्राइस या जो लेवल बताया जा रहा है, एंट्री लेवल बताया जा रहा है, उसे नोट करिएगा। अबव 281.50 के ऊपर बाय करना है। वो लेवल कोई भी हो सकता है, 282 भी हो सकता है। टारगेट्स हमारे होंगे 287 से लेके 288 रुपीज़ के, ठीक है। तो ये सारे लेवल्स को नोट करके रखिएगा। स्टॉप लॉस आपको पुट करना है 277.5 रुपीज़ का। सो ये एक बुलिश पेनेंट पैटर्न है, आपके सामने विजिबल है। सो आप लोग अपने चार्ट सेटअप पे जाके इसे ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। So let's move to our next stock. So हमारा नेक्स्ट स्टॉक है H D F C. H D F C पे भी आप लोगों को बाय करने की सलाह दी जा रही है। आप लोगों को पहले भी दिया था, ये जो ब्रेकआउट आप देख रहे हैं कि एक अपर रेजिस्टेंस जोन से, एक येलो जोन से, एक अच्छा रेजिस्टेंस से एक ब्रेकआउट आया था। यहाँ पर आप लोगों को ऑलरेडी एक बाय की सलाह दे दी थी। सो ऑलमोस्ट अभी 20-25 पॉइंट्स ऊपर है, बट आप लोग डेफिनेटली अभी भी एक बाय बना के चल सकते हैं। After a long range of consolidation, एक lower lows and lower highs का पैटर्न फॉलो करते हुए इवेंचुअली अभी इसने अपने बॉटम से higher highs and higher lows का पैटर्न को फॉलो करा है। प्लस एक मल्टीपल सप्लाई जोन, एक मल्टीपल रेजिस्टेंस जोन के ऊपर जाके इसने क्लोजिंग दी है। आप लोगों को ये विजिबल होगा, तो यहाँ पर आप लोग डेफिनेटली एक बाय करके चल सकते हैं। दोबारा बात करता हूँ, ये मैंने ऑलरेडी स्टॉक रिकमेंड करा हुआ था अपनी प्रीवियस वीडियो पे। सो अगर आप लोग स्टिल होल्ड करे हुए हैं तो it's a very good opportunity कि आप लोग अभी भी रुके रहें। बट अगर अभी तक आप लोगों ने बाय नहीं करा तो एक छोटा सा हर्डल है ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी टू रुपीज़ के ऊपर, ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी टू रुपीज़ पे ही है। सो आप लोगों को क्या करना है, करंट प्राइस है इसका टू सिक्स वन नाइन का, टू सिक्स टू टू के ऊपर निकलता है, you can go for a long. और आई थिंक ये पर्टिकुलर स्टॉक आप लोगों को आराम से सौ रुपये से दो सौ रुपये की मूवमेंट बहुत इजीली दे सकता है within a couple of weeks. ये एच डी एफ सी अगर मार्केट आउट परफॉर्म या बढ़िया करती है, स्टेबल भी रहती है, ज़्यादा नीचे नहीं जाती है, एच डी एफ सी का ये स्टॉक हमें अच्छे रिटर्न्स दे सकता है, इसको अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ज़रूर ऐड करेगा। एक स्टॉप लॉस बता देता हूँ जहाँ से ये पर्टिकुलर जो ट्रेंड अप ट्रेंड है वो इनवैलिड हो जाएगा। सो फिर ट्वेंटी फाइव फिफ्टी रुपीज़ का स्टॉप लॉस मेंटेन करके रख सकते हो। अगर ट्वेंटी फाइव फिफ्टी के नीचे जाना स्टार्ट करता है तो हमारे ये स्टॉक इनवैलिड हो जाएगा लॉन्ग साइड पे, और तब हम लोग वहाँ पर अपनी पोजीशन को लॉस पे स्क्वायर ऑफ कर सकते हैं। बट अभी के लिए आप लोग इसे होल्ड कर सकते हैं। I think one is to four का रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो है, तो आप लोग बहुत ईजिली इस पर ट्रेड लेकर चल सकते हैं। So let's move to our next stock. हमारा नेक्स्ट स्टॉक है B E M L. B E M L भी आप लोगों को प्रोवाइड करवाया था हमारे यूट्यूब के थ्रू, एंड यहाँ पर आप लोगों को बताया गया था कि definitely it's a very good opportunity to buy in this particular stock. Stock आप लोगों को पता ही ऑलरेडी एक अप ट्रेंड के अंदर है। जब हम लोगों ने यहाँ पर इस पर्टिकुलर फ्लैग पैटर्न का एक ब्रेकआउट देखा था इस लेवल पे, तो मैंने अपने क्लाइंट्स को सजेस्ट करा था and we are still holding. But अगर आप लोगों ने नहीं बाय कर रखा कोई अपॉर्चुनिटी के साथ, आप मिस कर गए होंगे इस ट्रेंड को। उसके बाद देख सकते हैं दोबारा एक रेंज के अंदर आया। रेंज के अंदर आने के बाद मैंने आप लोगों को अभी एक स्टॉक सजेस्ट करा था ना, वेदांता। वेदांता के अंदर एक बुलिश पेनेंट पैटर्न बना था। सेम यहाँ पर भी बी ई एम एल के अंदर एक बुलिश पेनेंट पैटर्न बना है। देख रहे हैं एक अपसाइड, एक अपर साइड की रेजिस्टेंस की ट्रेंड लाइन और एक लोअर साइड की सपोर्ट की ट्रेंड लाइन, दोनों कन्वर्ज कर रही हैं। जब दोनों कन्वर्ज करती है और एक ट्रायंगल पैटर्न दिखता है एक शार्प अप ट्रेंड के बाद, सो इसे हम लोग कहते हैं अ बुलिश पेनेंट पैटर्न। इसका ब्रेकआउट हम लोगों ने इस लेवल पे देखने को मिला था, हम लोगों ने अभी भी स्टिल होल्ड करा हुआ है, मल्टीपल क्लाइंट्स ने होल्ड करा हुआ है, सो आप इसे अभी भी होल्ड करके चल सकते हैं। एक छोटा सा माइनर सा रेजिस्टेंस है 1360 के आसपास, 1365 के आसपास। करंट प्राइस है इसका 1346 रुपीज़, येस थोड़ा सा ऊपर है, बट आई पर्सनली थिंक ये और ऊपर जा सकता है। अगर मैं आप लोगों के लिए एक ट्रेंड लाइन और ड्रॉ करता हूँ तो आप देखेंगे कि इस पर्टिकुलर एरिया के ऊपर, इस पर्टिकुलर एरिया के ऊपर कहीं पर भी ये नहीं गया। ये देख रहे हैं इस पर्टिकुलर एरिया के ऊपर ये कहीं पर भी नहीं गया। इसके ऊपर क्लोजिंग देखने को मिली। I think it's a very good opportunity. हो सकता है शायद रीटेस्ट करने आए तो एक बार 15 मिनट का टाइम फ्रेम भी चेक कर लेते हैं। देखें एक शार्प अप मूव करी, यहाँ पर अब कंसोलिडेट कर रहा है। हमें क्या करना है, अगर कल मार्केट ओपन होती है और ये इसके नीचे जाना स्टार्ट करता है तो हम लोगों को ट्रेड नहीं करना, ठीक है। हमें फर्स्ट 15 मिनट के अंदर कोई इस पर ट्रेड नहीं लेना है। हम लोगों को पेशेंसली पहले वेट करना है कि इसका ट्रेंड है क्या। अगर इसी रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है तो कोई बात नहीं, छोड़ दीजिए। अगर इसके नीचे चले जाता है तो भी इस स्टॉक को इग्नोर कर सकते हैं। बट अगर आप लोगों को ऐसा लगता है कि यार ये स्टॉक ऊपर जा रहा है, 1350 के ऊपर सस्टेन कर रहा है, तब आप लोग एक बाय सेटअप जनरेट करके चल सकते हैं। Within a couple of weeks days आप लोगों को इसके स्टॉक के अंदर भी अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। ओके, सो हम लोगों ने 3 स्टॉक्स डिस्कस कर लिए। Let's move to our next stock. So हमारा नेक्स्ट स्टॉक है पॉलीकैब। पॉलीकैब आप लोगों को ऑलरेडी पता है एक अप ट्रेंड के अंदर चल रहा है, एग्जैक्ट अपने लाइफ टाइम हाई पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखेंगे एक प्रीवियस अपने अप ट्रेंड से इसने एक कप एंड हैंडल पैटर्न का फॉर्मेशन करा है। ये देख रहे हैं ये कप है एंड मल्टीपल बाई यहाँ पर ये कंसोलिडेट करा है, ठीक है। सो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट अगर मैं आप लोगों को बताना चाहूँ तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ये दो हफ्ते से कंसोलिडेट इस रेंज के अंदर था एंड इवेंचुअली इसका हम लोगों ने एक ब्रेकआउट आते हुए देखने को मिला है। अब ये नीचे आ रहा है अपने ब्रेकआउट लेवल से। सो यहाँ पर मैं एक रेजिस्टेंस लेवल सबसे पहले आप लोगों के लिए बना देता हूँ, जो एक छोटा सा हर्डल है, जो कि जब ये ब्रेकआउट कैंडल ने गया ऊपर, जब एक ब्रेकआउट कैंडल ऊपर गई, उसके बाद जो सेकेंड कैंडल होनी चाहिए थी वो ब्रेकआउट के ऊपर क्लोजिंग देनी चाहिए थी, बट एक्चुअल में ऐसा नहीं हुआ। अगर आप थोड़ा सा जूम करके मैं दिखाता हूँ, आप देखेंगे इसके ऊपर क्लोजिंग देखने को नहीं मिली है, ठीक है, ये उल्टा नीचे ही क्लोजिंग देखने को मिली है। सो यहाँ पर हमारे लिए एक इंडिकेशन बनता है कि ये एक छोटा सा हर्डल है। अब यहाँ पर ये एक लेवल है जहाँ पर एक बार ये रिटेस्ट लेने भी आ सकता है, बिकॉज मल्टीपल टाइम कंसोलिडेट करा है। सो अभी करंट प्राइस की बात करते हैं तो पॉलीकैप ट्रेड कर रहा है 1706, 1707 के आसपास। अब नीचे जो एक सपोर्ट है वो है 1696 रुपीज़ का, 1697 रुपीज़ का। सो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट यहाँ से दस रुपये नीचे है। अब कल आपको क्या करना है, कल आप लोगों को पेशेंसली वेट करना है। अगर ये कल नीचे आना स्टार्ट करता है, इस लेवल पर रुकता है जो कि पहले इसके लिए एक रेजिस्टेंस का लेवल था, हो सकता है यहाँ पर सपोर्ट लेके अब ऊपर जाना और एक रैली दोबारा स्टार्ट करें। सो यहाँ पर हमारे लिए एक बेस्ट लेवल बाय के लिए बन सकता है। सो कल अगर ये नीचे आना स्टार्ट करता है, दस रुपये नीचे आता है, तो आप लोगों को पेशेंसली वेट करना है। पंद्रह मिनट की कैंडल अगर यहाँ पर एक बुलिश कैंडल बनती है, इस सपोर्ट के आसपास कहीं पर भी एक बुलिश कैंडल बनती है, तो आप लोग एक ट्रेड लेकर चल सकते हो। हमारा टारगेट पहला होगा 1722, जो ऑलमोस्ट आप लोगों के लिए 30 पॉइंट्स है। 30 पॉइंट्स की रैली आप लोगों को विद इन अ डे और टू मिल जाएगी। अगर इसका ब्रेकआउट होता है, अगर ये गैप अप ओपन होता है और इसका ब्रेकआउट होता है, तो और अच्छी मूवमेंट भी आप लोगों को ऑन अ हायर साइड देखने को मिल सकती है। स्टॉक अच्छा है, टारगेट्स हम लोग एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं 1740 से 1750 रुपीस के अल्टीमेट टारगेट्स हैं। उसके बाद हम लोग अपनी प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट कर देंगे। सो इस पर्टिकुलर स्टॉक को भी अपनी वॉच लिस्ट के अंदर आप लोग ऐड करके चल सकते हैं। Let's move to our last stock और देखते हैं वो कैसा परफॉर्म कर सकता है। हमारा नेक्स्ट स्टॉक और लास्ट स्टॉक है टाटा कम्युनिकेशन। टाटा कम्युनिकेशन पे भी आप लोगों को बाय करने की सलाह दी जा रही है। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं, मैंने ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी हुई है फ्रॉम अ बॉटम, सारे लोस को कनेक्ट करते हुए। वहां पर हम लोगों को देखने को मिल रहा है एक बढ़िया सपोर्ट। इसके अलावा एक डबल बॉटम भी क्रिएट हुआ, आप जैसा कि देख सकते हैं एक जोन पे। So it's a very good opportunity कि स्टॉक और ऊपर जा सकता है। कंटिन्यूसली स्टॉक एक अप ट्रेंड के अंदर काम कर रहा है तो स्टॉक एक बुलिश है। सो यहाँ पर अगर शॉर्ट टर्म पे, मीडियम टर्म पे तो बुलिश है, शॉर्ट टर्म पे थोड़ा सा अब पॉजिटिव के साइन दिखा रहा है due to a double bottom और एक सपोर्ट लेके ऊपर जा रहा है। It's a very good opportunity to buy this particular stock. What you can do, आप देख सकते हैं कि पर्टिकुलर एक मैंने ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी हुई है दिस. सो यहाँ पर एक छोटा सा हर्डल है, अगर इसका एक ब्रेकआउट होता है, एक अपर रेजिस्टेंस वाली जो ट्रेंड लाइन है, यहाँ तक के टारगेट्स हम लोग एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। सो एक बार इसके लिए पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम ओपन करते हैं, चेक करते हैं कि कहाँ तक ये जा सकता है, किस लेवल पे से बाय करना है। So let's move to fifteen minutes time frame and यहाँ पर देख सकते हैं एज यू कैन सी यहाँ पर मल्टीपल हर्डल्स हम लोगों को देखने को मिल रहे हैं। इस ट्रेंड लाइन के ऊपर कभी भी एक 15 मिनट की क्लोजिंग देखने को नहीं मिल रही है। सो करंट प्राइस इसका भी ट्रेड कर रहा है 1140 के आसपास का। अगर 1143 के ऊपर 15 मिनट की कैंडल क्लोज करती है, इस पर्टिकुलर ट्रेंड लाइन के ऊपर एक 15 मिनट की कैंडल क्लोज करती है, it's a very good opportunity to buy this particular stock. Almost आप लोग 20 टू 40 पॉइंट्स तक की रैली को भी इसके अंदर कवर कर सकते हैं, बट हमें 40 पॉइंट्स इंट्राडे के अंदर नहीं चाहिए। तो अगर आप लोगों को इस ब्रेकआउट के बाद 10 से 15 रुपए मिलते हैं, आप लोग अपनी प्रॉफिट बुकिंग को स्टार्ट कर सकते हैं, आपको रिजल्ट्स अच्छे देखने को मिल सकते हैं। आप देख सकते हैं एक शार्प अप ट्रेंड, उसके बाद एक हैवी कंसोलिडेशन, और अगर यहाँ से ब्रेकआउट आता है अच्छे लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। सो इस पर्टिकुलर स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड करना बिल्कुल मत भूलेगा। सो आई होप मैंने आप लोगों को ईजीएस्ट वे में प्रेजेंट करके आप लोगों को स्टॉक्स के लेवल्स, टारगेट्स एंड प्रेजेंटेशन के साथ एक्सप्लेन अच्छे से कर दिया होगा। सो अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई है सो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, हमें कॉन्ट्रीब्यूट करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और अब बात करते हैं निफ्टी फिफ्टी की और बैंक निफ्टी की, तो वो कैसा आउट परफॉर्म या कर सकते हैं, सारे डिस्कशन करते हैं इस वीडियो के अंदर इंडेक्स की। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, हम लोगों ने निफ्टी का चार्ट ओपन कर लिया है आप लोगों के सामने। सबसे पहले अगर मैं यहाँ पर आप लोगों को एक सिंपल सा बताऊं कि चल क्या रहा है, सो आप लोगों को क्लियरली दिख रहा है एक अप ट्रेंड चल रहा है, बिकॉज एक हायर हाई ना हायर लो की कंटिन्यूएशन फॉर्मेशन के अंदर है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे, लेट मी शो यू, ठीक है, यहाँ से पर्टिकुलर स्टॉक इंडेक्स ऊपर गया, नीचे आया, अपने प्रीवियस लो को ब्रेक नहीं करा, अगेन ऊपर गया, अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक करा और अब नीचे आ रहा है, ठीक है। सो हमारे लिए अब सपोर्ट किधर बनता है वो हम लोगों को डिसाइड करना है। सबसे पहले आप देखेंगे एक एक लाइन पे फोकस करेगा। ये ग्रीन वाली लाइन देख रहे हैं, ये ग्रीन कलर की लाइन क्यों बनाई गई है? ये एक फॉल आया ऊपर, एग्जैक्ट इस लेवल पे रिटेस्ट करा और यहाँ से एक शार्प फॉल आई। सो ये जो लेवल है ये इंपॉर्टेंट लेवल है ना, बिकॉज यहाँ से रिटेस्ट, यहाँ से पुल बैक देके वो नीचे आया है, <coughs> ठीक है। सो अब आप देखिएगा जब एक गैप अप हम लोगों को देखने को मिला, उसके बाद यहीं पर इसने एक बार रिटेस्ट लिया, ऊपर गया, दोबारा एक बार यहाँ पर रिटेस्ट लिया और दोबारा ऊपर जा रहा है। करंट प्राइस है बैंक, सॉरी निफ्टी का 15,670 रुपीज़ का। एक सपोर्ट जो ले रहा है वो 15,600 रुपीज़ पे ले रहा है। और ऑप्शन के हिसाब से अगर हम लोग देखें, ऑप्शन चेन या ओपन इंटरेस्ट के हिसाब से देखें तो सबसे ज़्यादा जो होल्डिंग है, जो निफ्टी होल्ड कर रहा है, वो 15,500 रुपये का लेवल होल्ड कर रहा है। सो यानी कि उसके नीचे जाना अभी मार्केट के लिए इम्पॉसिबल है, अभी नेक्स्ट एक्सपायरी के लिए वहाँ तक उसके नीचे नहीं जा सकता। सो क्या कर सकते हैं, अगर ये 15,600 के नीचे 15 मिनट की कैंडल क्लोज करती है, then you can go for a short. तब हम लोग टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं वहाँ से 40 से 50 पॉइंट के, तो हम लोगों को ईजिली देखने को मिल सकते हैं। बट अगर अपने ये प्रीवियस हाई, ये देख रहे हैं, ये देखिए एक ट्रेंड लाइन मैंने टॉप से बना रखी है, अगर ये अपने प्रीवियस हाई को, जो मैं आप लोगों के लिए लेवल बना देता हूँ, अगर अपने इस प्रीवियस हाई को ये ब्रेकआउट दे देती है तो हम लोग एक बाय सेटअप भी जनरेट करके चल सकते हैं। Let me show you that. ये देख रहे हैं, ये इस लेवल से एक ब्रेकआउट देगा तो इसका प्रीवियस स्विंग हाई है। सो अगर इसका एक ब्रेकआउट देता है, यानी कि अगर पंद्रह हज़ार सात सौ, फिफ्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड का एक ब्रेकआउट देखने को मिलता है, it's a very good opportunity. This particular stock can move up to a fifty to hundred points rally. So इस पर्टिकुलर इंडेक्स को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर जरूर रखिएगा। अभी एक रेंज बाउंड है in a 50 points. अगर 15,600 के नीचे जाता है तो शॉर्ट, 15,700 के ऊपर जाता है तो then you can go for a long. But अभी इस रेंज के अंदर कोई ट्रेड आपको करना नहीं है, ठीक है। So let's move to bank Nifty, वहां पर कैसे ट्रेड कर सकते हैं। सो, मैंने बैंक निफ्टी का चार्ट आप लोगों के सामने ओपन करा हुआ है, यहाँ पर मैं आप लोगों को क्लियर से समझाऊंगा, सो डोंट वरी, ओके। सबसे पहले आप लोगों को देखना है कि हम लोगों ने एक ट्रेंड लाइन ये ड्रॉ करी हुई है। ये वाली ट्रेंड लाइन आप बॉटम से देखिएगा, यहाँ पर सपोर्ट लिया, एग्जैक्ट इधर सपोर्ट लिया, यहाँ पर इसने एक डबल बॉटम क्रिएट करा है। So it's a very good opportunity कि यहाँ से एक अपमूव आ सकती है। दूसरी चीज़, अभी सबसे पहले बात कर लेते हैं जो पास वाली चीज़ है। बाय चांस अगर हम मान के चलते हैं एक शॉर्ट पोजीशन बनानी है तो वो कैसे बनानी है। अगर ये जो डबल बॉटम क्रिएट है, अगर इसका ब्रेकडाउन हो जाता है, करंटली अभी बैंक निफ्टी ट्रेड कर रहा है 35,350 के आसपास, हमारे लिए शॉर्ट पोजीशन कब इनिशिएट होगी? जब वो 35,200 के नीचे जाएगा, ऑलमोस्ट 150 पॉइंट्स नीचे जाके ब्रेकडाउन देता है, 15 मिनट की कैंडल क्लोज करती है तो हम लोग शॉर्ट कर सकते हैं। वहां पर हम टारगेट्स 100 टू 200 पॉइंट्स के एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। अदरवाइज अगर आप यहाँ पर भी देखेंगे एक अप ट्रेंड है, ये अपने लोस को ब्रेक नहीं कर रहा, अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक करके एक बार ऊपर गया है। अब अगर आप, आप देखेंगे इसके लिए एक रेजिस्टेंस कहाँ पर है और बाइंग कहाँ करनी है। अगर ये शुरुआत के कुछ मिनट 35,350 के ऊपर सस्टेन कर लेता है, सो वहाँ से 35,450 भी जा सकता है। और अगर 450 के ऊपर ये आधा घंटा रुक जाता है, बिकॉज 450 एक स्ट्रॉन्ग हर्डल है। आप देखेंगे पहले यहाँ पर सपोर्ट लिया, जब सपोर्ट को ब्रेक करा तो यहाँ पर रीटेस्ट करा, पुल बैक करा और यहीं से शार्प फॉल आई। सो ये लेवल है 35,450 रुपीज़ का। यहाँ पर एक हर्डल डेफिनेटली ले सकता है, बट अगर इसका एक ब्रेकआउट आता है तो अपने प्रीवियस हाइस पे जा सकता है, जो कि 35,650 से 700 रुपीज़ का लेवल है। सो आप लोगों को सारे बैंक निफ्टी निफ्टी के लेवल्स बता दिए गए हैं। आई होप आप लोग कल कुछ अर्न कर पाए। Thank you so much guys for listening this whole video, listening to me. अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमें मोटिवेट करते रहे कि मैं आप लोगों के लिए और ऐसी वीडियोस बनाते रहूँ। Thank you so much guys, bye bye.